Hey guys, welcome to my channel Textbook. So हम Chapter-2 डिस्कस कर रहे थे और लास्ट वीडियो में हमने observation method के बारे में बात की थी, ठीक है। सो observation method के कुछ Disadvantages होते हैं जो यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है। तो पहला डिसएडवांटेज क्या है कि ये बहुत ज़्यादा लेबर इंटेंसिव है। लेबर इंटेंसिव मतलब कि उसमें जो ऑब्ज़र्व कर रहे हैं ना, उसको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है उस तरह की, अ, सेटिंग्स क्रिएट करने में, ठीक है, उसको रिकॉर्ड करने में, एनालाइज करने में। देन हमारा दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि ये, अ, टाइम कंज्यूमिंग भी है। जैसे कि, अ, मैंने आपको बताया था ना कि जो नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन जब हम करते हैं, हमें वेट करना पड़ता है कि, अ, जब वो बिहेवियर जब हमें नज़र आएगा तब हम उसको रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा मतलब इसमें टाइम लग जाता है कई बारी। देन हमारा तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि ये बहुत सब्जेक्टिव और बायस होता है, ठीक है। observation method मतलब जो ऑब्जर्व कर रहा है, अ, वो उसमें अपने पॉइंट ऑफ व्यू या फिर अपने ओपिनियन कई बारी डाल देता है, क्योंकि वहाँ पे वो खुद अपने पर्सपेक्टिव से ऑब्जर्व कर रहा है, है ना, दूसरों को। तो ये जो Disadvantages थी observation method की, इसी की वजह से मतलब एक दूसरा मेथड जो है वो लाया गया था, जिसको हम बोलते हैं experimental method, ठीक है। तो आज हम experimental method के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो experimental method में होता क्या है? Cause and effect relationship between two variables, ठीक है। experimental method में क्या होता है, जिसमें हम कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप देखते हैं between two variables. Cause and effect का मतलब है हम कोई चीज़, अ, या फिर सिचुएशन क्रिएट करते हैं, ठीक है, उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है उस पे जिसको हमने ऑब्ज़र्व करना है, उस सिचुएशन का मतलब क्या इफ़ेक्ट पड़ता है जिसको हमें ऑब्ज़र्व करना है। तो इसमें हम लोग जान करके ऐसे सिचुएशंस क्रिएट करते हैं ताकि वो उस एनवायरनमेंट में रिएक्ट करे या फिर उसके ऊपर उसका कोई असर हो जो हम ऑब्ज़र्व कर सकें, ठीक है, या फिर हम उसको नोट कर सकें। तो कॉज एंड इफ़ेक्ट रिलेशनशिप होता है जब किसी कॉज की वजह से कोई इफ़ेक्ट होता है, किसी सिचुएशन की वजह से कोई रिएक्शन होता है, ठीक है। दूसरा इसमें ये होता है कि कंट्रोल्ड सेटिंग्स होती हैं, जैसे हमने एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन में देखा था, सेटिंग कंट्रोल्ड होती है पूरी, ठीक है। आपको अगर याद हो तो उसमें हमने एक एक्सपेरिमेंट डिस्कस किया था लैटिन और डार्ले का, जिसमें उन्होंने कुछ यूनिवर्सिटी से बच्चे बुलाए थे ये कहकर कि, अ, उन मतलब उनके इंटरव्यू लिया जाएगा, और बाद में उन्होंने उन्हें तीन अलग-अलग रूम्स में मतलब बैठा के स्मोक छोड़ी थी और उनका रिएक्शन ऑब्जर्व किया था। तो उसमें सेटिंग्स थी पूरी, अ, तो कंट्रोल्ड सेटिंग थी वो, ठीक है।
चलो आगे देखते हैं। सो, uh, इसमें आपको कुछ नए वर्ड uh, यहाँ मिलेंगे जो बेसिक हैं। अगर आपको समझ आ जाता है तो आगे चैप्टर समझने में इजी रहेगा, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, अगर क्लियर नहीं हुए तो आपको आगे प्रॉब्लम आ सकती है समझने में, ठीक है। तो वेरिएबल्स हैं ये वर्ड्स। तो वेरिएबल्स क्या होते हैं? Any stimulus or event which varies, that is it takes on different values for changes and can be measured, ठीक है। ऐसी ऐसी वैल्यूज़ होती हैं जो बदलती रहती हैं, ठीक है, और हम जिनको मेजर कर सकते हैं। वेरिएबल्स हम ऐसी वैल्यूज़ को बोलते हैं जो कि चेंज होती हैं, वेरिएबल हैं, ठीक है, चेंज होती हैं और हम इसको मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, इसके कुछ टाइप्स होते हैं वेरिएबल्स के, जैसे पहला है हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल, दूसरा है डिपेंडेंट वेरिएबल, तीसरा है एक्सट्रेनियस वेरिएबल, ठीक है। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स में क्या होता है, ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट है टर्म्स। इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं जो कि आप मान के चल लो लोगों की बात हो रही है, ठीक है, या फिर किसी चीज़ की बात हो रही है, तो ऐसे लोग या ऐसी चीज़ होती है जिसको हम मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है, चेंज कर सकते हैं, और उन चीज़ों की वजह से वो किसी चीज़ का कॉज बनती है। उन चीज़ों की मैनिपुलेशन की वजह से आ, हम किसी और पे उसका असर देखते हैं, ठीक है, इफ़ेक्ट देखते हैं। तो जैसे हम कॉज और इफ़ेक्ट की बात कर रहे थे, तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स वो होते हैं जिनको हम मैनिपुलेट करते हैं, ठीक है, ऑल्टर करते हैं, मतलब ऑल्टर का मतलब होता है चेंज करना, चेंज करते हैं, मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। उनको हम कॉज बना देते हैं ताकि उनके मतलब चेंज होने की वजह से हमें किसी दूसरी चीज़ में उसका असर नज़र आए जिसको हम रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो ये मैनिपुलेटेड और ऑल्टर्ड क्या होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, ये किसी पे डिपेंड नहीं होते, ये अपनी मर्ज़ी से बिहेव करते हैं, ठीक है, और इनका जो बिहेवियर है वो किसी पे डिपेंड नहीं होता है, ये कॉज होता है। तो अब इसका इफ़ेक्ट जिसके ऊपर पड़ता है उसको हम बोलते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल्स, ठीक है। तो डिपेंडेंट वेरिएबल मतलब ऐसे variable on which effect of independent variable is studied. मतलब डिपेंडेंट वेरिएबल वो लोग होते हैं, वो चीज़ें होती हैं जिस पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इफ़ेक्ट पड़ता है, ठीक है। अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल चेंज होंगे तो डिपेंडेंट वेरिएबल पे इफ़ेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो ये डिपेंडेंट हो गए, किस पे डिपेंडेंट हो गए, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे डिपेंड हो गए, इसलिए हम इसको नाम देते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल का, ठीक है, समझ आ रहा है ना। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल किसी पे डिपेंड नहीं होते हैं, वो इंडिपेंडेंट होते हैं, अपनी मर्ज़ी से चलते हैं, और इनके चेंज होने की वजह से डिपेंडेंट वेरिएबल्स पे असर पड़ता है, ठीक है, उन पे इफ़ेक्ट दिखता है।
देन हमारा तीसरा वेरिएबल इसमें आ जाता है एक्सट्रेनियस वेरिएबल, ठीक है, that needs to be controlled. So extraneous variable वो चीज़ें होती हैं जिनको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। अदरवाइज़ एक्सट्रेनियस वेरिएबल के चेंज होने की वजह से डिपेंडेंट वेरिएबल्स पे फ़र्क पड़ सकता है, ठीक है। और हमें एक्सट्रेनियस वेरिएबल का मतलब को कॉज नहीं बनाना है, हमें एक्सट्रेनियस वेरिएबल को कॉज नहीं बनाना है, मतलब हमें एक्सट्रेनियस वेरिएबल की वजह से डिपेंडेंट वेरिएबल पे कोई चेंज नहीं लाना है, ठीक है। हमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वजह से uh, उस पर डिपेंडेंट वेरिएबल पे चेंज लाना है, ना कि एक्सट्रेनियस वेरिएबल की वजह से। तो हमें एक्सट्रेनियस वेरिएबल को कंट्रोल करना पड़ता है, कांस्टेंट रखना पड़ता है, ताकि ये चेंज ना हो बिल्कुल भी, ताकि इसका असर डिपेंडेंट वेरिएबल पर ना आए, ठीक है। सो uh, कहने का मतलब ये है यहाँ पे, आप मान लीजिए ए है, बी है और सी है, ठीक है, ए बी सी है, तो ए बदलेगा तो बी पे भी असर होगा, है ना, और सी बदलेगा तो भी बी पे असर होगा, लेकिन हमें ए का असर बी पे देखना है, ठीक है, सी का असर बी पे नहीं देखना है। तो हम क्या करेंगे, सी को हम कंट्रोल करेंगे, ठीक है, कांस्टेंट रखेंगे। तो अब क्या होगा आगे, जब ए बदलेगा तो हमें बी पे असर दिखेगा, ठीक है, सी से हमें कोई मतलब नहीं है। तो वैसे ही ए क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएगा, बी क्या हो गया हमारा, डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, और सी क्या हो गया, एक्सट्रेनियस वेरिएबल हो गया, ठीक है। सो, यहाँ पे हम इसको उस एक्सपेरिमेंट से भी रिलेट कर सकते हैं जो लैटिन और डार्ले का है। वहाँ दो कॉन्फेडरेट्स बैठा रखे हैं जिनको ये समझाया है कि चाहे कुछ भी चेंज हो जाए लेकिन तुम्हें रिएक्ट नहीं करना है, ठीक है। तो वो कॉन्फेडरेट्स क्या हो गए हमारे, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है, क्योंकि उनको ये बोला है चाहे कुछ भी चेंज हो जाए लेकिन तुम्हें रिएक्ट नहीं करना है, ठीक है। देन जो स्टूडेंट है, यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट है, वो हो गए हमारे डिपेंडेंट वेरिएबल्स। क्यों? क्योंकि मतलब कॉन्फेडरेट के चेंज होने पे उन स्टूडेंट के ऊपर क्या असर पड़ रहा है, मतलब उन पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है, हमें वो चीज़ ऑब्जर्व करनी है, ठीक है। तो जैसे वो कॉन्फेडरेट्स चुप रहते हैं, वो कुछ नहीं करते, तो उनको देख के जो स्टूडेंट थे वो भी चुप रहते हैं, उन्होंने भी मतलब कुछ रिएक्ट नहीं किया, ठीक है। तो वो हो गए हमारे डिपेंडेंट वेरिएबल्स, ठीक है। Then room temperature, size of room, मतलब अमाउंट ऑफ स्मोक, ये सब क्या हो गए, एक्सट्रेनियस वेरिएबल। क्यों? क्योंकि ये कंट्रोल्ड हैं, ठीक है। इनके चेंज होने से हमें स्टूडेंट के ऊपर मतलब इफ़ेक्ट नहीं देखना है कि इनके चेंज होने से उन पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है। हमें कॉन्फिडरेट के चेंज होने से स्टूडेंट्स पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है, हमें ये चीज़ ऑब्जर्व करनी है, ठीक है। तो सिमिलरली वैसे ही आ, मतलब जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं उनके चेंज होने से डिपेंडेंट वेरिएबल्स पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, हमें ये चीज़ देखनी है, ना कि एक्सट्रेनियस वेरिएबल के चेंज होने से डिपेंडेंट वेरिएबल पे क्या असर पड़ता है, हमें ये चीज़ नहीं देखनी है। हमें एक्सट्रेनियस वेरिएबल को कंट्रोल रखना है, ठीक है। आई होप अब आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। सो, आज का जो ये टॉपिक है ये यहीं ख़त्म होता है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then please do like my video, share it and subscribe my channel. Thank you.